Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज फिर से हम एक नई वर्कशीट लेकर के आए हैं। आज हम बात करने वाले हैं, समझने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं Class 9 की SST सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर 44 यानी कि 44 को। आज की हमारी ये वर्कशीट भी काफ़ी आसान रहने वाली है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। आज की वर्कशीट में हम जारी रखेंगे हमारा हिस्ट्री का, इतिहास का तीसरा चैप्टर, नाजीवाद और हिटलर का उदय। पिछली वर्कशीट में हमने बात की थी कि कैसे प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी की हार होती है और उसके बाद वाइमर गणराज्य है उसका उदय होता है, साथ ही साथ वर्साय की अपमानजनक संधि होती है जिसके बाद वाइमर जो रिपब्लिक है, वाइमर गणराज्य, उसको उसके लिए जिम्मेवार ठहराया जाता है और वाइमर रिपब्लिक या वाइमर गणराज्य है वो लोगों के बीच में अलोकप्रिय हो जाता है। आज की इस वर्कशीट में हम बात करने वाले हैं कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद जर्मनी में क्या-क्या बदलाव आए, क्या-क्या उथल-पुथल हुआ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 44 यानी कि 44 है। हमारा विषय SST सामाजिक विज्ञान है, जिसमें हम हिस्ट्री इतिहास का थर्ड चैप्टर पढ़ रहे हैं, नाजीवाद और हिटलर का उदय। आज की दिनांक है 15 अक्टूबर 2020। प्रथम विश्व युद्ध के बाद जर्मनी, यानी प्रथम विश्व युद्ध के बाद जर्मनी में क्या कुछ बदला, कैसे हालात बने कि हिटलर को आगे आने का मौका मिला। युद्ध का हर्जाना वाइमर गणराज्य पर थोपने से जर्मनी के लोगों में पराजय का अपराध बोध था। जैसा कि हमने पढ़ा कि वर्साय की संधि थी काफ़ी कठोर थी, काफ़ी अपमानजनक थी। जर्मनी को एक गरीब और एक कमजोर असहाय राष्ट्र बना दिया गया था, उसकी सेना को भंग कर दिया गया था। युद्ध के लिए जर्मनी को जिम्मेवार ठहराया गया, साथ ही साथ उसके ऊपर 6 अरब पौंड का जुर्माना लगा दिया गया, जो उस वक्त एक भारी भरकम रकम थी। लेकिन उस जुर्माने को भरने के लिए उसको संसाधनों की आवश्यकता थी, लेकिन उसके संसाधनों में धनी जो इलाका था, राइनलैंड का इलाका था, अल्सेस लोरेन का इलाका था, वो भी उससे छीन लिया गया। उसके उद्योग बर्बाद हो चुके थे, तो वो हर्जाना लौटाना उसके लिए लगभग असंभव सा था। और साथ ही साथ इस बात से वहाँ के लोग काफ़ी क्रोधित थे, उनमें एक अपराध बोध था, वो बदला लेना चाहते थे। तो यहाँ पर जो प्रथम विश्व युद्ध था उसका सबसे बड़ा जो प्रभाव था वो ये था कि जर्मनी के लोग अपराध बोधग्रस्त थे और वो मौके की तलाश में थे कि उसका बदला लिया जाए। राष्ट्रीय अपमान के साथ हर्जाना चुकाने की वजह से आर्थिक स्तर पर वह अपंग हो चुका था। एक तो पहला तो ये था कि ये एक अपमान था जर्मनी का, क्योंकि उसको बेहद कमजोर राष्ट्र बना दिया गया था, जो प्रथम विश्व युद्ध शुरू होने से पहले विश्व के सबसे शक्तिशाली राष्ट्रों में से एक था। साथ ही साथ जब उसे जर्मान जो जुर्माना था, हर्जाना था, वो चुकाना पड़ा, तो आर्थिक स्तर पर उसके हालात और ज़्यादा बुरे हो गए, क्योंकि पहले ही उसके उद्योग धंधे चौपट हो चुके थे, व्यापार चौपट हो चुका था, उसकी ज़मीन, उसके संसाधन खो चुके थे। लेकिन जब जुर्माना चुकाना पड़ा, वो हर्जाना चुकाना पड़ा, तो उसके आर्थिक हालात और ज़्यादा बिगड़ गए।
अब इस सब के लिए जिम्मेवार ठहराया गया किसको? वाइमर गणराज्य को। वाइमर गणराज्य जो लोकतांत्रिक सरकार थी उसको वहां के लोगों ने जिम्मेवार ठहराया कि जो वर्साय की संधि हुई थी वो वाइमर गणराज्य की असफलता थी। प्रथम विश्व युद्ध की हार हुई वो भी वाइमर गणराज्य की असफलता थी। जो वहां के आर्थिक हालात बिगड़े तो उसके लिए भी जिम्मेवार ठहराया गया कि इसके लिए वाइमर गणराज्य जिम्मेवार है। इसलिए जो वाइमर गणराज्य के जो हिमायती थे, उसके हिमायती का अर्थ है जो समर्थक थे, हर पार्टी के एक समर्थक होते हैं, तो वाइमर गणराज्य के भी कुछ समर्थक थे, उनको नवंबर के अपराधी कहा गया था, क्रिमिनल्स ऑफ नवंबर उनको कहा गया था, क्योंकि नवंबर के महीने में ही वो वर्साय की संधि हुई थी, तो इसलिए उनका मजाक उड़ाया जाता था कि आप जिस वाइमर गणराज्य की बात कर रहे थे, जिस लोकतंत्र की बात कर रहे थे, उसने देखिए देश को शिखर से रसातल में पहुंचा दिया। जो एक वक्त आसमान में था वो अब कहाँ चला गया, भूमिगत हो गया है। इस मनोदशा का तीस के दशक के शुरुआती राजनीतिक घटनाक्रम पर गहरा असर पड़ा और इसका प्रभाव क्या पड़ा, जर्मनी में सब कुछ बदल गया। जो लोग लोकतंत्र की बात करते थे वो अब लोकतंत्र का नाम भी नहीं लेना चाहते थे, क्योंकि जो भी लोकतंत्र का समर्थन कर रहे थे उनको लगा जर्मनी के ये हाल इसीलिए हुए हैं क्योंकि लोकतांत्रिक सरकार कमजोर थी, वाइमर गणराज्य बेहद कमजोर था, तो उसका खुलेआम मजाक उड़ाया जाने लग गया। किसका? लोकतंत्र का और वाइमर गणराज्य का। अब वहां के समाज में कुछ बदलाव आए, यानी क्या-क्या बदलाव आए? पहला तो ये कि अब समाज में सिपाहियों को आम नागरिकों के मुकाबले ज़्यादा सम्मान दिया जाने लग गया, क्योंकि हर किसी के मन में एक ही जवाला थी, बदला लिया जाएगा इसका। और इसीलिए तो कहा जाता है कि जो वर्साय की संधि थी उसी ने दूसरे विश्व युद्ध के बीज बो दिए थे, इतनी ज़्यादा कठोर थी। तो इसलिए अब जर्मनी में एक जो समाज में बदलाव दिखा वो ये दिखा कि अब सिपाहियों को आम नागरिकों की तुलना में ज़्यादा सम्मान दिया जाने लग गया। अब राजनेता या प्रचारक थे वो भी इस बात पर जोर देने लग गए कि पुरुषों को आक्रामक, ताकतवर और मर्दाना गुणों वाला होना चाहिए, यानी कि मानसिक तौर पर उनको तैयार किया जाने लग गया कि हमें बदला लेना है, हमें और ज़्यादा शक्तिशाली बनना है, हमें दोबारा से उठना है। साथ ही साथ सार्वजनिक जीवन में आक्रामक फौजी प्रचार और राष्ट्रीय सम्मान प्रतिष्ठा के सामने बाकी चीज़ें कम महत्व की रह गई। अब बेरोजगारी कितनी थी, आर्थिक विकास में कितने पिछड़े थे, क्या गलत था क्या सही था, वो सब कुछ पीछे छूट गया। अब सिर्फ बात हो रही थी वो थी राष्ट्र के सम्मान की बात हो रही थी, राष्ट्र के प्रतिष्ठा की, और उसके लिए जो फौजी प्रचार किया गया यानी पूरा जोर दिया गया देश की सेना की ताकत बढ़ाने की तरफ। तो ये बदलाव आए। बदलाव कब आए, क्यों आए? वर्साय की संधि के कारण। और इसके लिए वाइमर रिपब्लिक है उसको भी जिम्मेवार माना गया, तो इसलिए लोकतंत्र है वो भी धीरे-धीरे कमजोर पड़ गया। इसके साथ-साथ वहां पर जर्मनी में कुछ नए विचारों का भी उदय हुआ।
यानी एक तो हमने देख लिया कि समाज में बदलाव आए, अभी तक हमने जो समझा, बहुत सी और भी बातें की, लेकिन हमने मुख्य तौर पर अभी तक हमने समझा कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद समाज में बदलाव आए। ओके, वहाँ पर सैनिकों का महत्व बढ़ गया, वहाँ पर सेना का महत्व बढ़ गया, राष्ट्र की प्रतिष्ठा है वो सबसे ऊपर हो गई। तो ये तो समाज में बदलाव थे। साथ ही साथ वहाँ पर कई नई विचारधाराएं आई। नई विचारधाराएं क्यों आई? क्योंकि जो एक नई विचारधारा आई थी लोकतंत्र की, वो तो ध्वस्त हो चुकी थी। लोग नफरत करने लग गए थे वाइमर गणराज्य से, लोकतंत्र से, क्योंकि उन्हें लगता था जर्मनी के हाल उसी के कारण हुए। तो कई सारी नई वहां पर विचारधाराएं आई, जैसे जर्मनी में रूसी क्रांति से प्रेरित होकर के कई सारे सोवियतें बनाए गए। सोवियत क्या होते हैं? संघ। जैसे संघ सोवियत हमने पढ़ा है, ऐसे ही वहां पर भी सोवियत यानी कि संघ बनाने लग गए। यूनियन कह लीजिए, यूनियन बनने लग गई। वहां पर मजदूरों की यूनियन, नाविकों की यूनियन है, वो बनने लग गई। समाजवादियों, डेमोक्रेट्स और कैथोलिक गुट ने वाइमर में राजनीतिक परिवर्तन के लिए प्रयास किए। अब जो समाजवादी थे, जो रूस की क्रांति से प्रेरित थे, डेमोक्रेट्स जो थे, जो लोकतंत्र के समर्थक थे, और जो कैथोलिक थे गुट जो थे, जो चर्च के समर्थक थे, उन्होंने कोशिश की कि वाइमर गणराज्य में परिवर्तन किया जाए। साथ ही साथ जो स्पार्टकिस्ट थे, उन्होंने जर्मनी में कम्युनिस्ट पार्टी है उसकी भी नींव डाल दी। इसके बाद कम्युनिस्ट पार्टी जो साम्यवादी थे और समाजवादी, यानी कि दो गुट बन गए थे, एक तो साम्यवादी था और एक दूसरा था समाजवादी। दोनों जो गुट थे वो ही आपस में टकरा गए और इसका फायदा किसको मिला? हिटलर को मिला, क्योंकि हिटलर के खिलाफ कभी वो साझे तौर पर लड़ ही नहीं सकी और हिटलर के लिए आगे बढ़ना आसान हो गया। तो नए राजनीतिक विचार कौन से आए? सोवियत विचार आए, रूसी क्रांति से प्रेरणा मिली। वहां पर समाजवादी, डेमोक्रेट्स, कैथोलिक और साम्यवादी, इस प्रकार के नए विचार है वो उत्पन्न होते हैं। लेकिन कोई बदलाव नहीं आता है। बदलाव क्यों नहीं आ पाता है वहां पर? इसलिए नहीं आ पाता है कि क्योंकि ये सभी जो नए विचार थे, ये सभी जो नई विचारधाराएं थी, ये आपस में ही उलझे हुए थे और इसका फायदा बाद में हिटलर उठाता है। तो ये थे कि कुछ नए विचार कौन से आए, किन विचारों का उदय हुआ, कौन से विचार थे वो ज़्यादा प्रसिद्ध होने लगे जर्मनी में। तो वो पहला जो प्रसिद्ध हुए, सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा था, वो प्रभाव पड़ा था रूस का, क्योंकि रूस उस वक्त एक बड़ी ताकत के रूप में उभर रहा था, आगे बढ़ रहा था, तो उससे प्रेरणा मिली। दूसरा ये था कि डेमोक्रेसी भी एक नया विचार था जो फ्रांस में सक्सेसफुल रहा था, तो उससे भी प्रेरित थे। तो दो बड़े विचार तो ये थे। तीसरा था, क्योंकि चर्च भी काफ़ी शक्तिशाली था, तो तीसरा विचार था कैथोलिक गुट का। उसके बाद हम आर्थिक संकट की बात करें। अभी तक हमने बात की कि समाज में क्या बदलाव आए और कौन से नए विचार आए। तो तीन विचार आए। रूस से प्रभावित होकर के समाजवाद और साम्यवाद का विचार आया, फ्रांस से प्रभावित होकर के लोकतंत्र का विचार आया, और क्योंकि वहां पर चर्च काफी शक्तिशाली थी तो कैथोलिक विचार भी सामने आए।
अब हम बात करेंगे आर्थिक संकट की, यानी जर्मनी में किस प्रकार से आर्थिक संकट है वो काफ़ी बढ़ गया था प्रथम विश्व युद्ध के बाद, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद। जर्मनी ने अपना पहला विश्व युद्ध मोटे तौर पर कर्ज लेकर लड़ा था और युद्ध के बाद उसे स्वर्ण मुद्रा में यानी गोल्ड कॉइन में हर्जाना भी भरना पड़ा। इस दोहरे बोझ से जर्मनी के जो स्वर्ण भंडार थे वो खत्म हो गए लगभग। यानी कि पहला तो यह था कि कर्ज लेकर के युद्ध लड़ा गया, दूसरा यह था कि युद्ध के बाद उसे ही दोषी ठहराया गया और उसे बड़ा भारी हर्जाना भी भरना पड़ा। अब दोनों को लौटाने में उसके जो गोल्ड के भंडार थे वो खत्म हो गए और आखिरकार क्या हुआ कि 1923 में जर्मनी ने कर्ज और हर्जाना चुकाने से मना कर दिया। मना करने का कारण यह था कि वो उस हालात में था ही नहीं कि वो उस कर्ज को लौटा पाए, उसको चुका पाए। जर्मन सरकार ने इतने बड़े पैमाने पर मुद्रा छाप दी, यानी इतने बड़े पैमाने पर मुद्रा है वो छाप दी कि उसकी मुद्रा, जिसको ड्यूश मार्क या मार्क भी कहा जाता है, उसका मूल्य गिर गया। मान लीजिए कि हमारे देश की सरकार है, वो कई बार आपके मन में आता होगा कि पैसे कहाँ से आते हैं, आरबीआई छापता है, आरबीआई किसके अंडर में, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में, तो क्यों ना ये बहुत सारे पैसे छाप दे, प्रिंट कर दे। आता होगा ना विचार कि अगर ये प्रिंट कर दे, सबको पैसे दे दे तो गरीबी छू मंत्र हो जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता, जैसे कि जर्मनी ने किया था। क्या किया था कि 1923 में वहाँ पर सरकार ने हर्जाने देने से और कर्ज लौटाने से मना कर दिया, हाथ खड़े कर दिए कि जो करना है वो कर लीजिए, हमारे पास पैसा नहीं है, ना आज है ना कल है। ऐसा ही होता ना जब कोई कर्ज लौटाने से मना करता है, तो ऐसा ही जर्मनी ने किया। अब जर्मन सरकार ने इतनी बड़े पैमाने पर करेंसी छाप दी। अब उसका असर क्या हुआ कि वहाँ की जो मुद्रा थी मार्क, उसका मूल्य गिर गया, उसकी वैल्यू गिर गई और दिसंबर 1923 तक एक डॉलर में खरबों मार्क मिलने लगे। एक डॉलर में खरबों मार्क, यानी कि रद्दी के भाव हो गया मार्क। यानी जो लोग थे वो ब्रेड लाने के लिए गाड़ियां भर करके पैसे लेके जाते थे मार्क, तब कुछ ब्रेड आ पाते थे, इतना उसका मूल्य गिर चुका था। जैसे जैसे मार्क की कीमतें गिरती गई, एक और असर हुआ, वहाँ पर ज़रूरी जो चीज़ें थी उनकी कीमतें आसमान छूने लगी, बेहद बेतहाशा वहाँ महंगाई हो जाती है। इस संकट को अति मुद्रास्फीति का नाम दिया गया है। अति मुद्रास्फीति, जब कीमतें बेहिसाब बढ़ जाती है तो उसे बोलते हैं अति मुद्रास्फीति। तो वहाँ पर हालात पहले ही बुरे थे प्रथम विश्व युद्ध के बाद, उद्योग चौपट हो चुके थे, व्यापार भी बर्बाद हो चुका था, बेरोजगारी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी थी और ऊपर से जब वहाँ पर महंगाई बढ़ गई तो लोगों के लिए जीना मुहाल हो गया, यानी कि वहाँ पर जीना भी मुश्किल हो गया। अब इसके लिए किसको जिम्मेवार ठहराया गया? वाइमर गणराज्य को, क्योंकि सरकार उनकी थी। और ये सब कुछ जो मौके बन रहे थे, ये सब कुछ मौके बन रहे थे हिटलर के लिए।
क्योंकि आगे चलकर हिटलर इन परिस्थितियों का लाभ उठाते हैं, क्योंकि जब लोग तंग होते हैं और कोई अच्छी अच्छी बातें करता है, कोई ये मुद्दे उठा करके लेके आता कि मैं ये बदलाव लेने आ लेके आऊँगा, मैं ये करने वाला हूँ, तो लोग उसके पीछे हो जाते हैं आसानी से। तो ये सब कुछ आगे चल के जर्मनी में होता है, क्योंकि हालात बेकाबू हो चुके थे। जर्मनी को इस संकट से निकालने के लिए अमेरिकी सरकार है, उन्होंने हस्तक्षेप किया, कोशिश की कि जर्मनी को इस आर्थिक संकट से निकाला जाए। तो इसके लिए अमेरिका ने डोव्स योजना बनाई। उन्होंने जर्मनी के आर्थिक संकट को दूर करने के लिए हर्जाने की शर्तों को दोबारा तय किया, यानी कि हर्जाना है वो थोड़ा कम कर दिया गया। और जर्मनी में आर्थिक सुधार के लिए भी जो हो रहे थे कुछ हद तक, उसमें अमेरिका से लिए गए कर्ज पर आश्रित था, यानी कि धीरे धीरे सुधार की तरफ कोशिश की गई कि दोबारा से उद्योग धंधे वो लगाए जाएं, दोबारा से व्यापार को सेट किया जाए, ताकि जर्मनी है वो दोबारा पटरी पर आ सके। लेकिन तभी उन्नीस सौ उनतीस में अमेरिका में वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज, जो वहाँ का शेयर बाजार है, वो धराशायी हो जाता है। यानी कि अमेरिका में भी आर्थिक मंदी आ जाती, महामंदी आ जाती है, जो पूरे विश्व में फैलती है उस वक्त उन्नीस सौ उनतीस से लेकर के तैंतीस तक। अब क्या हुआ, जर्मनी को और ज़्यादा समस्या आई, संकट आया, क्योंकि जो मदद मिल रही थी वो मदद मिल रही थी अमेरिका से। जब अमेरिका ही धराशायी हो गया तो उसे वो मदद मिलनी बंद हो गई। उन्नीस सौ उनतीस से बत्तीस के बीच की जो ये मंदी है, लगभग तैंतीस तक चली थी, इस मंदी को सबसे बुरा जो प्रभाव था वो जर्मनी के ऊपर पड़ा था। बेरोजगारी बढ़ चुकी थी, अपराध बढ़ चुके थे, चारों तरफ जो गहरी हताशा का माहौल था, ऐसा लग रहा था कि जर्मनी जो जीरो पर आ गया है वो शायद दोबारा उठ नहीं पाएगा, आगे नहीं बढ़ पाएगा। चारों तरफ महंगाई थी, लोगों के लिए रोजगार दूर की बात थी, उस वक्त खाने के लिए भी उपलब्ध नहीं था। ड्यूस मार्क थी, उसकी कीमतें गिर चुकी थी। अब लोकतांत्रिक जो संसदीय व्यवस्था थी, कौन सी, वाइमर गणराज्य, सबको लग रहा था कि ये सब कुछ गड़बड़ इसलिए हुई है क्योंकि हमने लोकतांत्रिक सरकार चुनी है, तो उसमें विश्वास है वो लोगों का खत्म होने लग गया। उन्हें लगा इससे तो अच्छा हमारा मोनार्की सिस्टम था, यानी कि राजतंत्र था, या फिर उन्हें लगा कि इससे अच्छा तो डिक्टेटरशिप है, वो भी बेटर है। तो वह उनके लिए कोई समाधान नहीं खोज पा रही थी लोकतंत्रीय व्यवस्था, इसलिए लोगों का विश्वास खत्म हो गया और अब पूरे देश में राजनीतिक अस्थिरता हो गई। यानी कि वहां पर क्या हुआ कि लोग एक नया ऑप्शन देखने लगे कि कोई ऐसा आए चेहरा जो हमें इस संकट से निकाले, और उसी वक्त हिटलर की एंट्री होती है। तो हिटलर की एंट्री कैसे होती है, उसके बाद क्या होता है, यह हम अगली वर्कशीट में पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ तक हमने पढ़ा, बेहद छोटा सा टॉपिक हमने पढ़ा है कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद क्या-क्या गड़बड़ हुई। तो हमें कहने को तो पांच पॉइंट ही पढ़े हैं। बेरोजगारी बढ़ गई, उद्योग धंधे हैं वो चौपट हो गए, व्यापार बर्बाद हो गया, महंगाई बढ़ गई, लोगों के लिए खाने के भी लाले पड़ गए, जर्मनी की मुद्रा है उसका मूल्य गिर गया। तो ये छह बदलाव हुए थे। ओके, आज की वर्कशीट में हमने छह लाइनें पढ़ी है और एक और लाइन पढ़ी कि इसके साथ साथ जो कुछ भी गड़बड़ हुआ उसके लिए जिम्मेवार ठहराया गया वाइमर गणराज्य को, लोकतंत्र को जिम्मेवार ठहराया गया और इसके कारण लोकतंत्र है वो लोगों के बीच में विश्वास खोने लग गया। अब लोग देख रहे थे कि कुछ एक नई सरकार, एक नई व्यवस्था हो और उसी वक्त हिटलर आता है। तो हिटलर क्या-क्या बदलाव लेके आता है, कौन से वादे लेकर के आते हैं, ये हम अगली वर्कशीट में पढ़ने और समझने वाले हैं। तो आज की इस वर्कशीट में बस इतना ही। आगे हमारे क्वेश्चन आंसर है। क्वेश्चन आंसर की तरफ बढ़ने से पहले एक क्वेश्चन है आपके लिए। जैसा कि हमने कल पढ़ा था कि हमने पढ़ा था कि जर्मनी, तुर्की और ऑस्ट्रिया ये तीन देश हैं जिन्होंने प्रथम विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों के खिलाफ युद्ध लड़ा था। आपको कमेंट करके बताना है कि ऑस्ट्रिया एक देश है जो उस वक्त काफ़ी शक्तिशाली था, उसकी राजधानी कौन सा शहर है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब हम प्रश्नोत्तर की बात करते हैं। आसान से पांच क्वेश्चन दिए गए हैं आज की हमारी वर्कशीट में। पहला जो क्वेश्चन है कि प्रथम विश्व युद्ध के जर्मनी के ऊपर क्या आर्थिक प्रभाव हुए, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद जर्मनी की अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से चौपट हो गई, जर्मनी के उद्योग बर्बाद हो गए, छह अरब डॉलर जो छह अरब पौंड के युद्ध हर्जाने को लौटाने के लिए जर्मनी को और अधिक कर्ज लेना पड़ा। उसके खनिज संपदा में जो धनी क्षेत्र थे वो उससे छीन लिए गए, जिससे उसके हालात और भी खराब हो गए। जर्मनी की मुद्रा मार्क का मूल्य गिरने लगा, साथ ही साथ वहाँ आर्थिक मंदी छा गई। तो काफ़ी कुछ बदला। तो क्या-क्या प्रभाव हुए, तो आप आसान से तरीके से लिख सकते हो। अर्थव्यवस्था चौपट हो गई, उद्योग बर्बाद हो गए और हर्जाना लौटाने के लिए और कर्ज लेना पड़ा, खनिज संपदा से धनी जो इलाके थे वो छीन लिए गए, तो इसलिए उसके लिए और भी समस्या बढ़ गई। साथ ही साथ जर्मनी की मुद्रा मार्क का मूल्य भी गिर गया। इसके साथ अगर और ऐड करना चाहो तो आप बेरोजगारी बढ़ गई, वहां पर महंगाई बढ़ गई, तो ये भी आप लिख सकते हो। दूसरा जो क्वेश्चन दिया गया कि वाइमर गणराज्य के सामने क्या-क्या चुनौतियां थी, तो प्रथम विश्व युद्ध की लगभग जब समाप्ति होने वाली थी तब वाइमर गणराज्य उसको सत्ता मिलती है, तो क्या-क्या चुनौतियां थी, तो कई सारी चुनौतियां थी। पहली चुनौती थी जर्मन राष्ट्र के गौरव को लौटाने की चुनौती, जो अपमान किया था किया गया था उसका बदला लेने की चुनौती थी। दूसरा था बेरोजगारी की चुनौती जो काफ़ी ज़्यादा थी। तीसरा था महंगाई की चुनौती, क्योंकि वहाँ पर बेतहाशा महंगाई बढ़ चुकी थी। और चौथी चुनौती थी आर्थिक विकास की चुनौती, क्योंकि आर्थिक तौर पर जर्मनी एक कमजोर राष्ट्र बन गया। तो ये चार प्रमुख चुनौतियां थी वाइमर गणराज्य के सामने। उसके बाद तीसरा जो प्रश्न दिया गया कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद जर्मनी में आए नए राजनीतिक विचारों के क्या कारण थे, कि क्यों आए ये राजनीतिक विचार।
तो इसके कई कारण थे। पहला जो कारण था कि जर्मनी की प्रथम विश्व युद्ध में हार होती है। हार होने के कारण वहां के लोगों में उथल पुथल मच जाती है कि वो कुछ नया ऑप्शन देखना चाहते थे। दूसरा, वर्साय की अपमानजनक संधि होती है, इसके कारण भी वहां पर राजनीतिक बदलाव आते हैं। तीसरा, बेरोजगारी और कीमतों में बढ़ोतरी होती है, इसके कारण भी लोग कुछ नया चाहते थे। और चौथा, वाइमर गणराज्य की अलोकप्रियता। वाइमर गणराज्य था वो अलोकप्रिय हो गया था, उन्होंने विश्वास खो दिया था, इसलिए भी वहां पर नए राजनीतिक विचार थे वो धीरे धीरे अपने पैर जमाने लग गए। उसके बाद चौथा प्रश्न दिया गया है कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद जर्मनी में किस तरह के सामाजिक विचारों को प्रमुखता दी जाने लग गई। तो पहला कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद समाज में सिपाहियों को अधिक सम्मान दिया जाने लग गया। दूसरा, इस बात पर भी जोर दिया जाने लग गया कि पुरुषों को आक्रामक, ताकतवर होना चाहिए। तीसरा, राष्ट्रीय गौरव और प्रतिष्ठा के आगे बाकी चीजें फीकी पड़ गई। उसके बाद पांचवा जो क्वेश्चन है, एक वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है, आसान सा है कि यदि कोई सरकार प्रतिवर्ष अनियंत्रित रूप से लाखों रुपए छापती रहे तो उसके क्या परिणाम होंगे। जैसे कि हमारी सरकार लाखों रुपए छापने लग जाए तो इसके क्या परिणाम होंगे कि अगर कोई सरकार ऐसा करेगी तो रुपए का मूल्य गिर जाएगा और महंगाई बेतहाशा बढ़ जाएगी। तो ये थी हमारी आज की आसान सी वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ आपकी स्टडी बेहद अच्छे तरीके से चल रही होगी और आप बेहद प्लानिंग के साथ अच्छे तरीके से आप अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ा रहे होंगे। तो ऐसे ही पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और हमारे साथ भी बने रहिए। इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.